Hello everyone, welcome to our classes, this is kapish. तो आज हम स्टार्ट करेंगे अपना लेक्चर ह्यूमन टाइमलाइन से, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे कि जो बिल्कुल स्टार्टिंग में जो हमारा ह्यूमन, जो हम ह्यूमन बींग्स थे, हम करते क्या थे। बिल्कुल स्टार्टिंग से अर्ली मैन के टाइम से हमने ये हिस्ट्री स्टार्ट की हुई है अपनी एंशिएंट हिस्ट्री। तो आहिस्ता आहिस्ता करके हम क्या करेंगे, आगे मेडिवल में जाके फिर देन उसके बाद हम मॉडर्न को भी कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हम एक ओवरव्यू में हम देखेंगे कि ह्यूमन की टाइमलाइन थी कैसी। तो सबसे पहले जो हमारा ह्यूमन था उस वो कैसा था, फूड गैदरर। मतलब वो क्या करते थे, अपना खाने को ढूंढते थे। कहाँ पे ढूंढेंगे, जो भी उनको कुछ भी अगर मिल जाएगा, जो भी नेचर से उनको मिलता था वो उसको खा लेते थे। इस टाइम पे एक चीज़ को ध्यान रखना, जो बिल्कुल स्टार्टिंग में अर्ली मैन था वो क्या करता था, वो बस वही चीज़ें खाता जो उसको नेचर प्रोवाइड करती थी। उसको अभी ये नहीं पता था कि यहाँ पे हंटिंग भी हो सकती है, यहाँ पे एग्रीकल्चर भी हो सकता है। नेचर का, नेचर से प्रोवाइड करने का मतलब क्या है, जो भी उसको दिखता उसको लीव्स दिखते थे, वो लीव्स को खा जाता था। उसको फ्रूट दिखता था, वो फ्रूट खा जाता था। उसको ग्रास दिखता था, वो ग्रास को खा जाता। देखा जाए तो उस टाइम पे जो हमारा अर्ली मैन था वो क्या था, एक वेजिटेरियन था, ठीक है। जैसे कि आप इस फोटो में देख रहे हो, ये क्या खा रहे हैं, कोई फ्रूट खा रहे हैं, ठीक है। तो मेरा बस कहने का ये मतलब है कि जब भी हमारी क्या स्टार्ट हुई थी, जहाँ से हमारी हिस्ट्री स्टार्ट होती है अर्ली मैन से, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं old stone age, palaeolithic age, ठीक है। बिल्कुल स्टार्टिंग उस एज में क्या था, जो अर्ली मैन था वो बस क्या खाता था, फूड गैदरर था। गैदरर का क्या मतलब है, वो इकट्ठा करता होगा जो भी उसको मिलता होगा, ठीक है, जो भी उसको खाने के लिए मिलता होगा वो उसको क्या करता है, इकट्ठा कर लेता था और उसके बाद क्या कर देता, उसको कंज्यूम कर देता था, ठीक है। जैसे कि लीव्स, फ्रूट, ग्रास वगैरह जो भी मैंने आपको बताया। उस टाइम पे जो हमारा सिस्टम था, अगर बात की जाए यहाँ पे सिस्टम की, जो हमारा सिस्टम था वो कैसा सिस्टम है, मैनेज सिस्टम है। यहाँ पे कौन सा था, अनमैनेज्ड सिस्टम था। अगर किसी ने हमारी प्रीवियस क्लास नहीं पढ़ी हुई है तो उसके अंदर मैंने आपको बताया था मैनेज से अनमैनेज की तरफ जा रहा था या अनमैनेज से मैनेज की तरफ जा रहा था। इस टाइम पे जो भी सिस्टम है हमारा कैसा है, अनमैनेज्ड सिस्टम है। अगर सेकंड पॉइंट की बात की जाए ह्यूमन टाइमलाइन में हंटिंग की, तो इसके अंदर हमने क्या देखा कि जो अर्ली मैन था उसने हंट करना स्टार्ट कर दिया था, एनिमल्स को मारना स्टार्ट कर दिया था और उन एनिमल्स को कंज्यूम करना स्टार्ट कर दिया था। जो एनिमल्स थे उनको वो क्या होना स्टार्ट हो गए थे, कंज्यूम होना स्टार्ट हो गए थे, मतलब कि उनको खाना स्टार्ट कर दिया था। जब अर्ली मैन ने देखा कि जो ये एनिमल्स हैं, ठीक है, इनसे हमें कुछ और भी चीज़ों का प्रॉफिट हो सकता है, इन चीज इससे हमें और भी चीज़ों का फ़ायदा हो सकता है। तो उन्होंने क्या देखा कि जो ये एनिमल्स थे ये हमें बहुत सारे क्या करते थे, प्रोडक्ट प्रोवाइड करते थे, बहुत सारे हमें प्रोडक्ट प्रोवाइड करते थे, जैसे कि हो गया मिल्क, ठीक है, जो भी कौ बफेलो वगैरह थी ये क्या प्रोवाइड कर रही थी, मिल्क प्रोवाइड कर रही थी। तो उन्होंने देखा कि हम जो ये मिल्क है हम इसको भी पी सकते हैं। जो शीप्स थी वो क्या प्रोवाइड कर रही थी, वो वूल प्रोवाइड कर रही थी। तो इन्होंने देखा कि ये भी मटेरियल हमारे काम का है। फिर जो हैंस थी वो क्या करती थी, एग्स प्रोवाइड करती थी, ठीक है। तो इन्होंने क्या कर दिया, आहिस्ता आहिस्ता सारे जितने भी एनिमल्स थे उनको क्या स्टार्ट कर दिया, डोमेस्टिकेशन करना स्टार्ट कर दिया। और जो ये डोमेस्टिकेशन है ये हमारा थर्ड पॉइंट बन जाएगा हमारे ह्यूमन करने के लिए। इनको किसकी किसकी मदद चाहिए थी, तो कुछ टूल्स की मदद चाहिए थी। तो इससे क्या पता चलता है कि उस टाइम पे इन्होंने कुछ टूल्स को डेवलप्ड कर दिया था, इन्होंने कुछ टूल्स को बना लिया था। और जो ये टूल्स थे ये किसके बने होंगे उस टाइम पे, या तो ये बनाते होंगे स्टोन के, या तो ये जो टूल्स थे ये बने होंगे मेटल्स के। अब ये हमारे आगे वाले टॉपिक्स हम पढ़ेंगे कि कौन सी टाइम पीरियड तक ये स्टोन का यूज़ करते थे और कौन से टाइम पीरियड तक ये मैट मतलब कि किस टाइम पीरियड के बाद ये मेटल्स का यूज़ करना स्टार्ट कर गए। तो ये हम पढ़ेंगे आगे के लेक्चर्स में। तो हम हमने क्या पढ़ा कि जो ये लोग थे इन्होंने क्या स्टार्ट कर दिया, इन्होंने टूल्स को डेवलप करना स्टार्ट कर दिया। ये टूल्स किससे बनाते थे, स्टोन से भी बने हुए थे या मेटल से भी बने हुए थे। मेनली जो अगर टाइमलाइन की बात की जाए, जो इस टाइमलाइन में मैं आपको बता रहा हूँ, तो ये मेनली किसका यूज़ कर रहे थे, अभी तक ये स्टोन्स का यूज़ कर रहे थे। मेटल्स का जो यूज़ हुआ वो चैल्कोलिथिक एज के बाद, चैल्कोलिथिक एज में मेटल की डिस्कवरी हुई थी, देन उसके बाद ये क्या किया इन्होंने मेटल्स का यूज़ करना स्टार्ट किया था। ये हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे, लेकिन अगर इस टाइमलाइन की बात की जाए तो अभी इन्होंने स्टोन के टूल्स को डेवलप्ड कर दिया था। जब ये हंटिंग कर रहे थे, जब ये लोग क्या कर रहे थे, हंटिंग कर रहे थे, इन्होंने देखा कि जो ये एनिमल्स हैं, जो ये एनिमल्स हैं, ये बस हमारे इनको मार के खाने में बस इतना सा काम नहीं है इनका, इनसे हम बाकी चीज़ों की का भी प्रॉफिट ले सकते हैं। अब वो चीज़ें क्या थी, इन्होंने देखा कि जो ये एनिमल्स थे ये हमें क्या कर रहे हैं, और भी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे कि हो गया मिल्क प्रोवाइड कर रहे हैं, वूल प्रोवाइड कर रहे हैं, एग्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इन्होंने क्या स्टार्ट कर दिया, जो ये एनिमल्स थे इनकी डोमेस्टिकेशन भी इन्होंने क्या कर दी, स्टार्ट कर दी। इन्होंने इस, इनकी डोमेस्टिकेशन भी स्टार्ट कर दी।
इन लोगों ने किसका स्टार्ट कर दिया, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स को क्या कर दिया, स्टार्ट कर दिया। मतलब कि इन्होंने क्या कर दिया, एनिमल्स को ये पालना स्टार्ट कर गए थे। लेकिन अभी तक भी ये क्या कर रहे थे, एनिमल्स को इन्होंने डोमेस्टिकेट करना तो स्टार्ट किया था, लेकिन ये अभी भी क्या कर रहे थे, वांडर थे। मतलब कि ये क्या कर रहे थे, घूमते रहते थे, ठीक है। इस टाइम पे भी इनकी परमानेंट सेटलमेंट नहीं थी, परमानेंट सेटलमेंट इनकी इस टाइम पे नहीं थी, इस टाइम पीरियड में भी। तो इन्होंने क्या किया, जो ये एनिमल्स थे इनका यूज़ किया। इन्होंने क्या किया, जो जितने भी प्रोडक्ट थे एनिमल्स से, ये उनको भी क्या करने लगे, स्टार्ट करने लगे उनको कंज्यूम करना, उनका कंज्यूम करते रहे अभी तक, ठीक है। अभी भी लेकिन इनकी कोई भी परमानेंट सेटलमेंट अभी तक हुई नहीं थी। ये क्या करते थे कि जहाँ पे भी जाते थे अपने एनिमल्स को साथ लेके चल जाते थे, एनिमल्स को भी साथ लेके चल जाते थे जहाँ पे भी ये जाते थे। और उस टाइम पे इनकी मेन ऑक्यूपेशन क्या हो गई थी, इनकी मेन ऑक्यूपेशन थी एनिमल्स, ठीक है। मतलब कि उस टाइम पे ऐसा होता था कि जिसके पास जितने ज़्यादा एनिमल्स हैं उतनी ज़्यादा उसकी क्या होगी, उतनी ज़्यादा उसकी प्रॉपर्टी होगी, ठीक है। जितने ज़्यादा वहाँ पे किसी के पास एनिमल्स हैं तो उसकी उतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी और वो उतना बड़ा आदमी होगा, ठीक है। ये हमारा कुछ इस तरीके से अभी तक देखा जा रहा था। अब बात की जाए हमारे नेक्स्ट पॉइंट की, तो वो है हमारा एग्रीकल्चर। जैसे कि हमने क्या देखा कि जो ये ह्यूमंस थे इन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया, जो एनिमल्स थे उनका अलग अलग कामों के लिए यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। मतलब कि जो उनसे प्रोडक्ट्स मिलते थे उनको भी कंज्यूम करना इन्होंने क्या कर दिया, स्टार्ट कर दिया। अब ये क्या, अब इन्हीं एनिमल्स को यूज़ करके ये क्या कर रहे थे, एग्रीकल्चर को करना इन्होंने स्टार्ट कर दिया, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि आज भी किसी किसी जगह पे जहाँ पे मशीनरी नहीं पहुँच पहुंची जाती है तो वहाँ पे क्या होता है, जो ये लोग होते हैं आज के ज़माने में भी वो क्या करते हैं, एनिमल्स का यूज़ करके वहाँ पे क्या करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं। तो ये चीज़ें तब से स्टार्ट है। तो इन्होंने क्या किया, एनिमल्स का यूज़ करके एग्रीकल्चर करना इन्होंने स्टार्ट कर दिया। अब बात ध्यान दी जाए तो एग्रीकल्चर इन्होंने करना स्टार्ट कर दिया। इसका क्या मतलब है, या एग्रीकल्चर करने के लिए भी इनको क्या चाहिए, यहाँ पे टूल्स चाहिए। और जो ये टूल्स होंगे ये कैसे टूल्स टूल्स होने चाहिए, ये होने चाहिए शार्प टूल्स होने चाहिए। और शार्प टूल्स मैक्सिमम कौन से होते हैं, वो किसके बने होंगे, मेटल्स के ही बने होंगे। मतलब कि इस टाइम पे आते आते क्या हो गया था, मेटल की भी डिस्कवरी इनकी हो गई थी यहाँ पे भी पहुँचते पहुँचते। तो जो ये एग्रीकल्चर जब इन्होंने स्टार्ट किया, अब एग्रीकल्चर तो कर रहे हैं लेकिन ये एग्रीकल्चर कैसे कर रहे हैं, मतलब कि एक जगह पे पहले एग्रीकल्चर करते हैं ये, फिर वहाँ से क्या कर, कर देते हैं, दूसरी जगह बी जगह पे चल जाते हैं। मतलब कि ऐसे क्या कर रहे हैं, घूम घूम के एग्रीकल्चर कर रहे हैं। मतलब कि इनको जहाँ पे भी क्या दिखे, पानी दिखे, वो पानी के पास जाते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, फिर दूसरी जगह चल जाते हैं, फिर कहीं और एग्रीकल्चर करते हैं, then उसके बाद अलग अलग जगह पे इन्होंने क्या स्टार्ट कर दिया, एग्रीकल्चर करना इन्होंने स्टार्ट कर दिया। जैसे कि हमने पढ़ा एग्रीकल्चर वाले पॉइंट में, फोर्थ पॉइंट में, कि यहाँ पे बस इन्होंने क्या स्टार्ट किया था, एग्रीकल्चर करना स्टार्ट किया था, लेकिन अभी भी इनकी परमानेंट सेटलमेंट इस टाइम तक नहीं हुई थी, ठीक है। अब जो ये नेक्स्ट पॉइंट है सेडेंट्री लिविंग, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है यहाँ पे जो हमारी क्या हो गई थी, सेटलमेंट हो गई थी, सेटलमेंट हो गई थी। और ये सेटलमेंट किसकी वजह से हुई थी, एग्रीकल्चर की वजह से, ठीक है। इस टाइम पे जो लोग थे वो क्या करना स्टार्ट कर गए थे, एक पर्टिकुलर जगह पे एक पर्टिकुलर कॉलोनी बना के ये क्या करना स्टार्ट कर गए कर गए थे, सेटलमेंट होना यहाँ पे स्टार्ट हो गई थी। इस टाइम पे अब ये बस एग्रीकल्चर करके उसी टाइम का पेट नहीं भरते थे, जो भी इनके पास, जो भी इनके पास प्रोडक्ट निकलता था उस टाइम पे, अब इस प्रोडक्ट को ये क्या करना स्टार्ट कर देते थे, इस प्रोडक्ट को ये सेफ भी कर देते थे अपने किसके लिए, फ्यूचर के लिए, ठीक है। ये क्या करना स्टार्ट कर देते थे फ्यूचर के लिए, जो अपना एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि ग्रेन्स वगैरह जो भी उस टाइम पे जो ये एग्रीकल्चर कर रहे थे, इन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया, उसको सेव करना स्टार्ट कर दिया, किसके लिए, फ्यूचर के लिए। इसका क्या मतलब है, जो यहाँ पे कौन सा इकोनॉमिकल सिस्टम है, यहाँ पे सरप्लस इकोनॉमिकल सिस्टम है, जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। अगर किसी को नहीं पता सरप्लस और सबसिस्टेंस इकोनॉमिकल सिस्टम कौन से होते हैं तो वो लास्ट लेक्चर को दोबारा से देख सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट में। तो जो ये सरप्लस सिस्टम है, ये सरप्लस सिस्टम में क्या होता था कि वो बस आज का नहीं सोच रहे थे, वो किसका भी सोच रहे थे, वो अपने फ्यूचर का भी सोच रहे थे। जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हो, यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे इन्होंने कुछ घर जैसे बनाए हुए हैं, यहाँ पे ये क्या कर, कर, करते होंगे, यहाँ पे ये रहते होंगे। और अगर मान लो कि एक, एक ये घर है, यहाँ पे ये क्या करते होंगे, स्टोर करते होंगे अपने फूड को। तो इस तरीके से हमने ह्यूमन टाइमलाइन के बारे में बिल्कुल थोड़ा सा ओवरव्यू लिया हुआ है। अब इसके बारे में बिल्कुल पर्टिकुलर करके इसको एक एक चीज़ को हम बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता करके एक एक चीज़ को हम कवर करेंगे। जैसे कि अब हमने क्या किया था, थोड़ा सा ओवरव्यू लिया था किसके बारे में, ह्यूमन की टाइमलाइन के बारे में। अब हम देखेंगे कि जो ये पीपल्स थे ये आगे पीछे घूमते रहते थे और इनका रीजंस क्या थे इस माइग्रेशन के। माइग्रेशन का क्या मतलब होता है कि जब पीपल क्या कर दें, पीपल स्टार्ट कर दें मूव करना, पीपल स्टार्ट कर दें मूव करना, कहाँ से, वन प्लेस टू अनदर।
जब भी पीपल्स क्या करते हैं, मूव करना स्टार्ट करते हैं एक प्लेस से दूसरी जगह, ठीक है, उसको हम क्या बोल देंगे, यहाँ पे ये क्या हो रही है, हमारी माइग्रेशन हो रही है। और माइग्रेशन के मेन रीजंस क्या थे? सबसे पहला जो रीज़न था वो था वार्स, ठीक है। देखो मैंने आपको क्या बताया था कि जो हम हम पीपल्स हैं, हम क्या चाहते हैं कि जो हमारी लाइफ हो बहुत ज़्यादा ईजी हो। अब आप ही मेरे को बताओ कि जहाँ पे वार्स होते होंगे वहाँ पे क्या हमारी जो लाइफ होगी वो ईजी होगी? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जहाँ पे भी वार्स होगी वहाँ पे हमारी लाइफ ईजी नहीं होगी। तो इसलिए क्या करते हैं लोग वार्स से क्या करते थे, भागते थे। तो ये भी हमारा एक मेन रीज़न है किसका, माइग्रेशन का। सेकंड था ट्रेड, ठीक है। पीपल्स क्या करते थे, अब इन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया, ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दी थी। ट्रेड के लिए ये क्या कर देते थे, एक जगह से दूसरी जगह पे ये जाते थे अपने प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए। ये क्या करते थे, अपने प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह इन्होंने जाना स्टार्ट कर दिया था। इसलिए हम क्या बोल लेंगे कि जो यहाँ पे ट्रेड था, ट्रेड भी एक रीज़न था किसका, माइग्रेशन का, जिसकी वजह से पीपल एक जगह से दूसरी जगह पे जाते थे। थर्ड जो मेन रीज़न है वो है हमारा डिजास्टर्स। डिजास्टर्स में क्या आता है कि जैसे कोई मान लो कि अर्थक्वेक आ गया, अर्थक्वेक आ गया, और अर्थक्वेक की वजह से क्या होगी, जो पूरी की पूरी जगह थी वो क्या हो गई, बिल्कुल खराब हो गई, मतलब कि पूरी की पूरी जगह ही तहस नहस हो गई। उस टाइम पे भी पीपल क्या कर देते थे, एक जगह से चल के दूसरी जगह पे चल जाते थे। फोर्थ जो रीज़न है वो है रिलीजन, ठीक है। ऐसा देखा गया है कि जो पीपल्स होते हैं, जो आदमी होते हैं, वो कहाँ पे रहना पसंद करते हैं, वो उस टाइम पे पसंद कर रहे थे कि जो हमारे रिलीजन के आदमी हैं हम उनके साथ ही रहें। हम क्या करें, जो हमारे रिलीजन के आदमी हैं हम उनके साथ ही रहें। मतलब कि उस टाइम पे लोगों को होता होगा कुछ इस तरीके का कि जो भी हमारी कम्युनिटी बनेगी, जो भी हमारी सोसाइटी बनेगी, वो एक सेम रिलीजन की सोसाइटी होनी चाहिए, ठीक है। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है किसका, माइग्रेशन का। ये पीपल्स क्या करना स्टार्ट कर गए थे, एक जगह से दूसरी जगह जाना स्टार्ट कर गए थे। क्यों इन्होंने स्टार्ट किया यहाँ पे, क्योंकि इनको अपने रिलीजन के ही लोग चाहिए थे, ठीक है, जिनके साथ ये सोचते थे कि उनके साथ हमारा ज़्यादा इंटरेक्ट हो सकता है, उनके साथ हम ज़्यादा खुश रहेंगे। तो इसलिए जो ये भी हमारा एक मेन रीज़न था किसका, माइग्रेशन का। जो फिफ्थ पॉइंट है लिवलीहुड, इसका क्या मतलब होता है, बंजर ज़मीन। अब बताओ कोई बंजर ज़मीन में कैसे रहेगा? ना तो यहाँ पे क्या होगी, ना तो यहाँ पे हमारा एग्रीकल्चर होगा और ना ही तो यहाँ पे कुछ चीज़ें अवेलेबल होंगी, ना पानी होगा, बड़ी कम रिसोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल होंगे। तो इसलिए जो ये फिफ्थ पॉइंट है लिवलीहुड का, ये भी एक मेन रीज़न है किसका, माइग्रेशन का। I hope जितना भी दो पॉइंट जिसके अंदर मैंने आपको ह्यूमन टाइमलाइन के बारे में बताया और माइग्रेशन के रीजंस के बारे में बताया, I hope आपको वो थोड़ी बहुत समझ आई होगी।
अब बात की जाए सोर्सेज की कि एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में हमें पता तो है, लेकिन पता कैसे चला हम इसके बारे में, वो किसकी वजह से चला कि हमारे पास कुछ ना कुछ क्या होंगे, सोर्सेस होंगे, जिसकी वजह से हमने क्या किया, एनालाइज किया अपनी एंशिएंट हिस्ट्री को। सबसे पहला सोर्स है बुक्स। ये तो बिल्कुल आसान है, सबको पता ही होगा कि बुक्स से भी हमें क्या पता चला है कि जो हमें बुक्स मिली हुई थी जिसने हम डिस्क्राइब किया था हमारी एंशिएंट हिस्ट्री को, ठीक है। बुक्स भी एक मेन सोर्स है। सेकंड है weapons, ornaments, bones, tools etcetera, ठीक है। जो वेपन्स हैं, देखो जैसे कि मैंने आपको बताया था वेपन जो टूल्स वो यूज़ करते थे, वेपन्स यूज़ करते थे, वो वेपन्स किसके भी बने होते थे, वो सबसे पहले जो बिल्कुल स्टार्टिंग में जो वेपन्स बने थे वो बने थे स्टोन्स के, ठीक है। तो अगर कोई हमें वेपन मिल जाए जो किससे बना होगा, स्टोन से बना होगा, तो उस स्टोन के वेपन से क्या पता चलता है कि जो उस टाइम के जो लोग थे वो वेपन्स का तो यूज़ करते हैं, लेकिन वो वेपन्स किसके बने हुए थे, स्टोन के वेपन्स थे, ठीक है। सेकंड है ऑर्नामेंट्स। ये देखो पिक्चर के अंदर यहाँ पे ऑर्नामेंट्स की फोटो है, ठीक है। जो ये ऑर्नामेंट्स है ये सामने पता चलता है कि ये ऑर्नामेंट्स अभी के तो होंगे नहीं, ये बहुत पहले के थे जो डिगिंग करते टाइम पे मिले थे, जो अलग-अलग साइट्स होती हैं हमारी, जो हमने आगे पढ़ना है इसके बारे में। थर्ड है बोन्स, टूल्स एटसेट्रा। फिर उसके बाद होता है इंस्क्रिप्शंस। अब इंस्क्रिप्शंस का क्या मतलब होता है कि जो भी हमारा टेक्स्ट लिखा होगा, टेक्स्ट कहाँ पे लिखा होगा, या तो किसी भी स्टोन के ऊपर या तो किसी पिलर के ऊपर, ठीक है। उसको हम क्या बोलते हैं, इंस्क्रिप्शंस बोलते हैं। देखो ये इस तरीके का कुछ टेक्स्ट लिखा होता था उन्होंने, ठीक है। तो जो ये भी है, ये भी हमें क्या बताता है, ये भी किसका सोर्स है, एंशिएंट हिस्ट्री का सोर्स है। इसको कोड डिकोड करके लोग पता कर लेते हैं कि इन्होंने क्या लिखा है। तो जो ये चीज़ें होती थी इनको ये कोड डिकोड करके क्या कर देते हैं, बता देते थे कि उस टाइम पे क्या क्या होता था या क्या क्या नहीं होता था। तो फोर्थ पॉइंट है हमारा पेंटिंग्स। पेंटिंग्स भी एक मेजर रोल प्ले करती है किसके बारे में बताने के लिए, एंशिएंट सोर्स के बारे में बताने के लिए। अब इसका मतलब क्या है, देखो आदमी जो कुछ देखता है वो उसको ही क्या करेगा, ड्रा करेगा, उसको ही क्या करेगा, बनाएगा, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि उस टाइम पे जो जो होता था चीज़ें वो उसकी क्या बनाता था, उसकी पेंटिंग करता था वो। और उस टाइम पे जो पेंटिंग होती थी उसके लिए जो कलर यूज़ होते थे वो बिल्कुल नेचुरल कलर यूज़ होते थे, जो कि हमारे नेचर से ही मिलते थे, जैसे लीव्स वगैरह, फ्लावर्स वगैरह का यूज़ करके वो कलर्स बना लेते थे। तो इस तरीके से जो एंशिएंट हिस्ट्री का सोर्स है, पेंटिंग भी एक मेजर सोर्स है किसका, एंशिएंट हिस्ट्री का। फिफ्थ है बिल्डिंग मटेरियल। बिल्डिंग मटेरियल का क्या मतलब है, जैसे जब हमने क्या किया, इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में जब हम पढ़ेंगे तब हम वहाँ पे क्या पढ़ेंगे कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो वॉल्स बनी होती थी, जो वहाँ पे क्या यूज़ होती थी, ब्रिक्स यूज़ होती थी, जो वहाँ पे ब्रिक्स यूज़ होती थी। ब्रिक्स क्या ईंटें जो यूज़ होती थी वो ईंटें किसकी कैसी होती थी, बिल्कुल पक्की ईंटें होती थी, मतलब कि बर्न्ट ब्रिक्स होती थी वहाँ पे यूज़ होती थी। इसका क्या मतलब है कि जब इंडस वैली सिविलाइजेशन थी वहाँ पे बर्न्ट ब्रिक्स यूज़ हो रही है, इसका क्या मतलब है, यहाँ का जो आर्किटेक्चर था बहुत ज़्यादा एडवांस्ड आर्किटेक्चर था वहाँ का। ठीक है, अब ये हम इसके पूरे बारे में इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन बस ये बस थोड़ा सा ओवरव्यू देने के लिए मेरे को ब-, बताना था कि जो बिल्डिंग मटेरियल्स हैं इससे ये भी हमारा क्या सोर्स है, किसका सोर्स है, हमारी एंशिएंट हिस्ट्री का सोर्स है। इस तरीके से मैंने आपको ये पाँच सोर्सेज बता दिए एंशिएंट हिस्ट्री के। अगर बात की जाए जो यहाँ पे मैंने फ़ोटोज़ यहाँ पे डाले हुए हैं, अगर इस फोटो की बात की जाए, यहाँ पे क्या, यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये क्या है, कुछ खिलौने हैं। किसके खिलौने हैं, कुछ बच्चों के खिलौने हैं। तो यहाँ पे क्या देखा जाए तो यहाँ पे एक इन्होंने कुछ एनिमल्स जैसे बनाए गए हैं, वो पीछे क्या यहाँ पे कोई कार्ट है जिसके ऊपर लोग बैठे हुए हैं। इसका क्या मतलब है, यहाँ पे एनिमल्स का भी यूज़ होता था, यहाँ पे एनिमल्स का यूज़ होता था। किसके लिए एनिमल्स का यूज़ कर रहे हैं, किसी भी चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने के लिए यहाँ पे एनिमल्स का यूज़ होता है, या तो ट्रैवलिंग करने के लिए भी हम ऐसा भी बोल सकते हैं, ट्रैवलिंग करने के लिए भी यहाँ पे किसका यूज़ होना स्टार्ट हो गया था, एनिमल्स का यहाँ पे यूज़ होना स्टार्ट हो गया था। I hope जितना भी आज के लेक्चर में मैंने आपको बताया है ह्यूमन टाइमलाइन के बारे में, उनका रीज़न क्या था माइग्रेट करने का एक जगह से दूसरी जगह पे, और जो ये सोर्सेज बताए एंशिएंट हिस्ट्री के, I hope आपको ये सारा कुछ समझ आ गया होगा।